Hello dear friends, कैसे हैं आप लोग तो आप लोगों के लिए लेकर आए उट नए वीडियो जिसमें आज हम डिसकस करेंगे बॉल बीरिंग के बारे में कि हम इसको करें तो कुछ इस टाइप से हमारे पास जो है वह किलियर बन जायेगा जहां पριंदें पार्ट की बात करें तो हम इस बोल सकते हैं outer इन रिंग यह हमारी इनर रिंग कहलाती है और यह हमारी बाल्स लगी हुई हैं इसका जो काम होता है वो motion को transmission में काम करता है मतलब motion को transmit करता है और supporting systems के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है इसलिए हम bearing का use करते हैं और वो भी wall bearing का तो इसको किस तरीके से step by step बनाना है उसके बारे में discuss करेंगे तो सबसे पहले मैं यहां से autocad को open कर लेता हूँ क्योंकि हम इसकी जो drawing से वो autocad में बनाने वाले हैं इसलिए मैंने autocad को open कर लिया थोड़ा सा time लगेगा जब तक मैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ जैसे आप देख पा रहे हैं यह हमारी 2D के drafting है इसमें एक freehand आपको line draw करनी है कितनी के draw करनी है आप कोई भी dimensions की एक line को draw कर सकते हैं और यह line जो हमारी है और fix है यह axis है हमारी center line है clear है तो एक line हम draw करेंगे freehand 50, 60, 70 जो भी आपकी इच्छा हो कोई दिख करते हैं उसके बाद 75 का distance लेने के बाद एक line again draw करेंगे same distance की और जिस पे एक rectangle बना हुआ है 50 by 25 का तो सबसे पहले हमने autocad को यहां पर open कर लिया है आप देख पा रहे होंगे और start drawing करते हैं मेरे पास यहां पर autocad 2020 version है इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाया था वो 2023 पर था latest version था कोई फरक नहीं पढ़ता है उसकी खुंसी version पर बना रहे हैं सबसे पहले हमने यहां पर एक line draw की freehand L enter किया और यहां पर click करने के बाद एक straight line F8 press कर सकते हैं और थो on के लिए और एक मैंने यहां पर 70 की line को draw कर लिया 70 enter then escape command दबाया command से बाहरानी के लिए और top पर click किया तो line हमारे पास सामने बन के आ जाएगी then अभी फिलाल से सबसे पहले हमने इस line को draw किया है इसके बाद आपको एक line और draw करनी है जिसका distance हमारे पास 75 है और एक same line बनी हुई है तो यहां जाने के बाद हम again line को ही click करेंगे और इस line को select करने के बाद इसका हम offset लेंगे O enter again 75 enter और अपर directions पर click कर देंगे तो हमारे पास यहां पर 75 की distance पर एक line automatic create हो जाएगी उसके बाद again जो हमारे पास part है आप देख सकते हैं एक rectangle को draw करना है और वो जो rectangle है वो 50 by 25 का है तो 50 by 25 का rectangle को create करने के लिए again हम rectangle command को लेंगे then enter press करने के बाद click करेंगे base point पर और यहां पर हम लिखेंगे 50 by 25 then enter तो आप देख सकते हैं 50 by 25 के एक rectangle draw हो जाएगा उसके बाद हमारे पास जो next part है यहां पर एक 30 की distance के बाद एक हमें again rectangle को draw करना है जिसका dimension 50 by 20 है 30 नीचे आना है उसके बाद 50 by 20 का एक rectangle को draw करना है तो इसी line को select करने के बाद इसका हम offset लेंगे O enter again 30 enter और lower direction में click करने के बाद यहां पर एक rectangle को again draw करेंगे REC enter click here and 50 by 20 अब यहां पर हम minus 20 लेखेंगे because यह हमें lower नीचे down direction में बनाना है तो minus 20 okay इतना प्रेश करने के बाद इन लाइनों को हम click करके और bleed कर देंगे again यहां आने के बाद आप देख सकते हैं हमारे पास यह part create हो चुका है अब यहां पर हमें 19.2 का एक circle को create करना है और 38 जो है वो ball का dimensions है और 19.2 जो है वो inner का direction है ताकि जो point 2 है तो वो हमारा बना रहा है उसमें gap बना रहता है ताकि हम उसमें greasing island बगरा कर सके हैं अच्छे तरीके से तो यहां आने के बाद सबसे पहले हमने c press किया या हम एक यहां पर एल इंटर करने के बाद center point से इस center point हो हम इसको mid point बोलते हैं और circle का center point कहलाता है यहां क्लिक करने के बाद एक again draw करेंगे line mid point से यहां जाने के बाद जिसका dimension रहेगा 19.2 ओके friends तो इतना हम clear बना चुके हैं इतना बनाने के बाद tr enter press करना है आपको और इन line को आपको trim कर लेना है इस तरीके से हमारे पास यह पूरा part clear हो जाएगा और यहां पर आपको again draw करना है 3D में जाने 3D में जाना है और इसके बाद यह आपको balls को create करना है यहां पर आप count कर सकते हैं जो balls है वो number of 8 balls है 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th हमारे पास total 8 balls है और 8 balls बनाने के लिए यहां पर हम यूज करेंगे sphere कमांड का तो आप 3D में भी जा सकते हैं या आप चाहें तो shortcut भी लगा सकते हैं यहां पर 3D modeling और 3D basic का यूज करने के बाद आप click करें और यहां जाने के बाद आपको यूज करना है आप देख सकते हैं फिलाल से मैं यहां पर shortcut की यूज कर रहा हूं आप click कर सकते हैं इस फियर में और यहां जाने के बाद simply click करना है देन उसके बाद आपको center point में आने के बाद यहां पर click करना है 19 mean 38 diameter और यदि आप diameter click करना चाहिए तो उसे भी डाल सकते हैं फिलाल से हमने 19 डारेक्शन का बना लिया अभी यह हमारा 2D wireframe में हैं तो इसको हम realistic कर लेंगे इस तरीके से realistic तो यह हमारी जो balls है वह realistic बन चुगी है और आप देख सकते हैं यहां पर 2 का distance हमारा चुटा हुआ है इसको क्लिक करने के बाद आपको यूज करना 3D array then enter प्रेस करने के बाद select object then enter उसके बाद यहां पर polar को क्लिक करना है और number of balls कितनी है 8 then enter कितने में घुमाना है 360 में then enter yes करना है उसके बाद आपको देना first point then second point और आप देख सकते हैं 8 balls automatic create हो चुकी है 3D array के through then आपको जो remaining parts है इसकी inner part और outer part को भी create करना है उसके लिए हम यूज करेंगे यहां पर revolve command और इसका shortcut होता है r e v then enter जैसी ही revolve command को क्लिक करेंगे then first point then second point और enter प्रेस करेंगे तो first then second और आप इसको खमाएंगे 360 में 3 6 0 enter तो हमारे पास यहां पर यह ball bearing जो है वह automatic create हो जाएगा आप देख सकते हैं इस types तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ही आसान तरीका है ball bearing को create करने का इस types और यदि आप चाहें इसे metal को apply करना है तो आप m80 एंटर कर सकते हैं material के लिए जैने इंटर प्रेस करें और जो भी material आपको यहां पर fill up करना है आप number of types के materials को fill up कर सकते हैं थोड़ा सा time लगेगा because यह 3D की commands है तो इसी तरीके की video देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल दिछित knowledge academy को like करें subscribe करें and share करें तो आप देख सकते हैं हमारे पास है material command है और आप इसको metal का जिसका बनाने चाहें तो फिलाल से में इसको metal का ही बनाएंगे तो इसको steel का बना सकते हैं metals मिल जाएंगे फिलाल से हम यहां पर इसको यूज करने वाले है stainless steel देन थोड़ा सा और नीचा आने के बाद फिलाल से stainless steel को क्लिक करेंगे देन आप इसको में apply कर सकते हैं इस टाइप से हमारे पास जो यह material है वो बन जाएगा इसको आप किसी भी तरीके के materials के बना सकते हैं यह देख सकते हैं आप तो इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए आप हमारी यूटूब चैनल दिच्छि क्राओ।्छिए विर्चियो थाओ यूटryक पलेको जुछिए लख के वीडिवढ़ हैं ज्से के लफिट रिए सकते हैं बने जाप इसलिए कि अीका घए को चांनों हैं ज bueno, appell बने बने चली एग हैं और भुइस ठाक फबार दिएली बने दो यूटर में इसठीं जो ते